तिवारीपूर थाना चेत के सूर बिहार कालोनी में एक महिला की संसरी खेज हत्या का मामला सामने आया है महिला की गला रेत कर हत्या कर दी गई हत्या की सूचना मिलने के बाद एसेसपी शलब माथूर सहित पुलिस के आला अधिकारी मौके पर शौ को पोस्मार्टम के लिए भेज दिया और तफ्तीश में जुट गए आपको बता दें कि तिवारिपूर थाना छेत के सूर बिहार कालूनी के रहने वाले सुनील सिंग अपनी पत्नी रेनू सिंग के साथ मकान बनुआ कर रहते थे से महिला अपने ही मकान में बेटी पालर चलाती थी लगवक 20 साल पहले रेनु की शादी सुनील सिंग से हुई थी रेनु का पती सुनील खेती करवाता था गाउं पर काफी लंबी खेती बारी है उसने उसको अधिया पर दे रखा था और उसी से उसका परिवार चलता था मंग जलवार की सुबा सुनिल सिंग की पतनी रेनू सिंग की किसी ने हत्या कर दी हत्या के बाद से पूरे इलाके में संसनी फैल गई। दिन धाड़े हुई हत्या से छेतर में अफरा तफरीम मच गई। घटना की सुझना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शौक को कवजे में लेकर अपनी तफ्तिश शुरू कर दी। लटना के समद में गोरफपूर न्यू से बात करते हुए एससपे शरव माथूर ने बताया पोस्मार्टर में रिपोर्ट आने के बाद इस्तिती असपच्टो हो सकेगी उन्होंने कहा कि एक मैला के हत्या की बात ये सूरी वियार कॉलिनी पढ़ती है थाना तेवारिपूर में और यहां जो इनके हस्बेंड इनके द्वारह सूचना देगी क्यों रोज से मौनिंग वाप पे जाते थे साड़े तीन से पांच के बीचिए और आज जादी ये वाक से लोटे हैं तब इनकी वाइफ की हत्या हुई है संदर्ब में जो भी क्लिउस हैं उसको हम लोग ले रहे हैं और शी ग्रस नटना का नावरंट किया जाएगा अभी फर्स्ट हैंड जो वहाँ पर एक अलमारी है वो थोड़ी डिस्टर्ब्ड है और जो बाकी कम रहे हैं उन में कोई ऐसे चीद नहीं है लेकिन जिस कमरे में मजला के अक्ते आई उसके अंदर एक अलमारी उपन है अभी घरवालों से बात्चीत कर रहे हैं संदर्ब के करेंगे और हम लोग प्रसीड करेंगे इस बीच आसपास के लोगों से हम लोग के बार बात्वी की डॉक्त स्कॉट फील उनिट भी यहां पर आए और शीक जैसा मैंने बताए इस घरवालों किया दैए चोट के निशान है बूटल जो हार्ड और ब्लंट ऑब्जेक्ट होत हैं बागी पुस्मार्टम के बाद और इसमें क्लारिटी होगी